तो जैसे कि मैंने कहा था ना कि Restaurant में कुछ ही परसेंट लोग ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ फूड की वजह से वहाँ पर जा रहे होंगे, अदरवाइज़ तो ज़्यादा से ज़्यादा परसेंट लोग ना वहाँ पे चालू से मिलने की वजह से ही जा रहे हैं। और वही एक चीज़ एक और सामने आई, जो वो जो छोटे छोटे से दो मासूम से बच्चे थे जो उनकी क्लिपिंग चालू ने शुरुआत में लगा रखी थी कि हम तो आपसे मिलने आए थे, आप हमें नहीं मिले, I hope आप नेक्स्ट टाइम हमें जो है हमारी वीडियो में आए, क्योंकि हर कोई व्लॉगर जो है ना वो वहाँ पे अपने चैनल को डायरेक्ट इनडायरेक्ट प्रमोट कराने के लिए ही जा रहा है। कितनी मासूमियत से वो बच्चे कह रहे हैं कि प्लीज़ आप हमारी वीडियो में वो करेंगे ऐड, तो Funny कह रहे हैं हाँ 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 तुम्हारी वीडियो में वो ऐड करेंगे। How cute, कितने अच्छे मासूम से बच्चे, उन्हें क्या पता वो बेचारे क्या कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं, किसके पीछे कर रहे हैं, जिनको उनकी परवाह तक नहीं है। जस्ट because अपना कंटेंट डालने के लिए उन बच्चों की क्लिपिंग लगा दी। और मैं सुबह सुबह हो गई हूँ रेडी, क्योंकि मैं जा रही हूँ पिज़्ज़ा के कॉलेज में मीटिंग है। वहाँ पर ना तो कॉलेज के बारे में बताया और ना ही ये बताया कि रेगुलर बेसिस पे क्या वो कॉलेज जा रही है, और वो कॉलेज जा रही है फिर उसके बाद कोचिंग जा रही है, कुछ भी क्लियर नहीं है। क्योंकि मेरी एक सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट करके पूछा था कि वो कॉलेज जा रही है या कोचिंग जा रही है। मैंने कहा भाई मुझे नहीं पता, लेकिन छः बजे के लिए तो वो डेफिनेटली वो बोल रही है छः बजे कोई कॉलेज नहीं खुलता, तो बिल्कुल डेफिनेटली वो कोचिंग ही जा रही होगी छः बजे। और अगर कॉलेज जा रही है तो भाई मीरा रोड क्योंकि बहुत ज़्यादा दूर है, हो सकता है कॉलेज दूर हो, इस वजह से इसको और ज़्यादा जल्दी निकलता हो। कैसे जाती है कैसे नहीं जाती है, अकेले कहाँ से क्या कर रही है, कुछ भी मेंशन नहीं किया। कहाँ तो टीनेजर भाई को, यानी कि जो लड़का है उसके तक के लिए इतना ज़्यादा डरती हैं कि कैसे आएगा, कैसे करेगा, वहाँ जाना है, इतनी दूर जाना है। और कहाँ वो लड़की जो अब पहली बार इनके बगैर कहीं बाहर निकल रही है उसके बारे में भी कोई मेंशन नहीं कि उसको धीरे धीरे करके इंडिपेंडेंट बना रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, ना कुछ भी नहीं बोला। और ये जा रहे हैं कोचिंग मीटिंग के लिए, कॉलेज में नहीं कोचिंग में। पर कॉलेज का तो कभी मेंशन ही नहीं करती है, हमेशा कोचिंग ही कोचिंग सुनाई देता है। कोचिंग के कपड़े, कोचिंग की क्लासेस, कोचिंग में मीटिंग, कोचिंग का बैग, कोचिंग का ये। तो हम लोगों ने सोचा कि Funny को सोने देते हैं और सुबह सुबह ऑटो में निकल जाते हैं। ऑटो में मज़ा आता है और सुबह सुबह तो बहुत अच्छा लगता है। लाइक रियली पता भी है वैसे सुबह क्या होती है, सुबह किस चिड़िया का नाम है। कभी सुबह उठी हो जो अब जो है आज भी नौ बजे उठे होंगे तो उसको भी सुबह सुबह कह रही है, भाई लोगों की पाँच बजे सुबह हो जाती है। फ्रेंड्स फिर वापस आ गए, ब्रेकफास्ट किया और फिर रू बेबी से मिलने के लिए गए। और हम बिल्कुल नहीं दिखाएंगे क्योंकि भाभी हमें शूट करने ही नहीं देंगी, अब तो छुपाने के लिए भी कुछ नहीं है। फिर भी फ्रेंड्स वो हमें शूट नहीं करने देती हैं बिल्कुल भी। फ्रेंड्स आज है संडे, Funny ने वादा किया था वो हम सबको घुमाने ले जाएंगे, तो हम इतने ज़्यादा एक्साइटेड हैं जैसे दस साल का बच्चा एक्साइटेड होता है कि ओ ये आज हम घूमने जाएंगे, आज पापा की छुट्टी है, आज संडे है, हम घूमने जाएंगे। तो ये अभी जो उस दौरान जब ये दस साल की थी उससे अभी तक भी ये दस साल की ही है, जब पापा ले जाते थे और अब Funny ले जाते हैं। लेट इसलिए हो गया क्योंकि हम लोग भाई भाभी के घर चले गए। अब ये भी नहीं कहती कि हम ऊपर चले गए थे, हम भाई भाभी के घर चले गए थे और Funny टिप टॉप होने के लिए चले गए थे। और ये देखो Funny टिप टॉप होकर आ गए हैं सैलून से, शेविंग वेविंग करा के, बाल वाल कटवा के, बिल्कुल टिप टॉप होके। वो तो वही वाली कहावत है ना, <laughs> मेरी बड़ी मम्मी एक कहावत बोलती थी, वैसे तो वो थोड़ी सी गंदी कहावत है, चलो छोड़ो। मतलब कहने का सार ये है उस कहावत का कि कितना भी किसी चीज़ को कर लो, जिसको दिखना होगा ना जैसा वो वैसा ही दिखेगा। तो फ्रेंड्स आज मैंने ये वाला सूट सुबह पहना था, तो मैं सोच रही हूँ कि मैं यही वाला पहन कर चलूँ या फिर मैं ये वाला पहनूँ। तुम्हारा कोई भरोसा नहीं होता, तुम बिना धुले हुए सूट को ऐसे उतार के दरवाजे के पीछे टांग देते हो, फिर उसको उठा के ऐसे ही पहन लेते हो। Maudaha में भाई इसने यही किया। वो जो नाइट सूट यहाँ पे दिखा रही थी कि हम ये नया नाइट सूट लेकर आए हैं, कोट सूट, उस कोट सूट को भाई इसने लगातार पंद्रह दिन तक पहना। मुझे नहीं लगता कि वो उस बीच में वो पंद्रह दिन तक धुला भी होगा, दस बारह दिन तक पहन लिया, अगले दिन सूट पहन लिया, फिर रात को पहन लिया, अगले दिन सूट पहन लिया, फिर रात को पहन लिया। इसके पाँच छः व्लॉग में हमें यही देखने को मिला था। और ये देखो हम लेकर आए हैं ये कोट सूट डेनिम का। अच्छा अकेले अकेले सूट लेकर आते हो। अरे भाई Funny बाबू कितना कुछ तुम्हें दिया है उसने और देती आ रही है। तुमने क्या दिया है कभी? तुमने कमाया है पिछले दो तीन साल में कुछ? तुमने ये बताया कि मैंने ये मेहनत करी है, ये कमाया? हाँ एक बार का याद है जब रिश्ता हो गया था और तुमने ढाई सौ रुपये, ओ my God कितनी बड़ी रकम, ढाई सौ रुपये तुमने जीती थी मैच खेलकर, उसमें जब वो अपना हिस्सा मांग रही थी, सब तुम्हारा ही है, तो तब हमें मिला कि तुमने फाइनली अपने आप से वो कमाए, खेल कर कमाए हो या कैसे भी कमाए हो। उसके बाद तो हमने एक सिंगल पेनी भी नहीं देखी कि तुमने अपने आप से कोई काम किया हो या कमाया हो। तो फिर बताओ भाई तुम अपना खर्चा कैसे चलाते हो, कैसे सब कुछ कर रहे थे अभी तक? दो साल तक, दो साल होने को आए शादी को, अपने पापा से ले रहे थे या अपनी वाइफ से ले रहे थे? बताओ बताओ। क्योंकि इस बीच में ना हमने तुम्हें जॉब करते हुए देखा, ना ही कोई काम करते हुए देखा, ना ही कोई बिजनेस सेटअप था, ना ही कोई कोलेबरेशन था, और ना ही कोई इंस्टाग्राम पे कोई कुछ ऐसा तुम्हें काम मिल रहा था, ना ही तुम्हारी कोई पर्सनल व्लॉगिंग थी। तो फिर भाई तुम्हारा इतना सारा खर्चा कैसे चल रहा था जो तुम आज उसको ताना मार रही हो, अकेले अकेले जाकर अपने लिए शॉपिंग कर लेती हो? ये महंगा जिम, ये अच्छा लाइफस्टाइल, ये गाड़ी, ये Restaurant, ये सब किसने किया है? बताओ बताओ। इसमें दुपट्टा नहीं है, चलो फिर ये किसी और दिन डालना पड़ेगा। अब आपके साथ मैं मंडे को भी जाऊंगी, संडे को भी जा रही हूँ, मंडे को। भाई ठीक है, एक काम कर, Restaurant में ताला डलवा दो और फिर घूमो, क्योंकि यही तो तुम्हारी लाइफस्टाइल है। क्योंकि तुमने अपने इस लाइफस्टाइल को मेंटेन करने के लिए ही तो तुमने Restaurant को खोला है। क्यों? क्योंकि तुम जो ये बाहर का शॉपिंग खाना शॉपिंग खाना करते थे ना, तो वो खाना खाने का काम तुमने अपने घर में ही कर लिया, तो घर का पैसा घर में। और हाँ भाई, मैंने कहीं एक जगह कमेंट पढ़ा, भाई मुझे इतनी ज़्यादा हंसी आई वो सुनकर कि भैया इनकी मम्मी के तो मज़े ही मज़े आ गए। भाई कैसे मज़े आ गए कि बहू ने कपड़ों का काम खोल लिया और बेटी ने Restaurant खोल लिया, यानी कि खाना भी और शॉपिंग भी, दोनों घर के घर। अच्छा अब मंडे के दिन भी जाएगी? <laughs> मंडे के दिन तो आपने बनाया था, तो फिर संडे को क्यों जा रही हो? जब सारे बच्चों की छुट्टी रहती है, संडे को अवेलेबल रहते हो तो संडे को चले जाओ। नहीं भाई अब संडे को भी जाएंगी, मंडे को भी जाएंगे, जबकि Restaurant में तो किसी भी दिन की छुट्टी होती ही नहीं है। और भाई कहती है ऐसे तो हो ही नहीं सकता कि मैं अपने लिए अकेले अकेले कुछ शॉपिंग करके लेके आऊँ। क्या प्रिंट लाई है यार, क्या क्या बकवास टी शर्ट लेकर आई है, छी। लड़कियां तो फिर भी ऐसे प्रिंट पहन लेती हैं और चल जाते हैं उनके ऊपर, जच जाते हैं।
मैंने तो किसी लड़के को इस तरह के प्रिंट पहनते हुए नहीं देखा भाई। Funny भाई का मुंह उतर गया भाई टी शर्ट देखकर, उसको बहुत देर तक तो लगा के देखते रहे और फिर ये सोचा अब चल फ्री की आई है, अब ले आई है तो चल रख ही लेता हूँ। वैसे चेहरे से खुश नहीं लग रहे थे वो बिल्कुल भी। चालू खुश हो रही है लेकिन Funny का मुंह उतरा हुआ था टी शर्ट देखकर, क्योंकि एक्सपेक्टेशन से बहुत ज़्यादा लो था ना, जितनी की उम्मीद की थी उतनी अच्छी नहीं थी। सोचा था बड़ी अच्छी महंगी गुच्ची की, बालमेन की और न जाने कहाँ कहाँ के कपड़े लेकर आएगी, लेकिन नहीं भाई नहीं, वो तो बहुत ही ज़्यादा बस ऐसे ही ले आई है उठा के कि बस सौ सौ है। और उस पर उसका मन रखने के लिए कह रहा कि अभी पहन लूँ क्या, मतलब इन लोगों को कितनी हाई होती है यार, जो भी नया कपड़ा आया उसको बस पहनना है, कोई मौका नहीं ढूंढना, ना ही किसी मौके के लिए रखना, आओ पहनो आओ पहनो, जैसे ऐसे हो रहा है इनके लिए यूज़ एंड थ्रो, जैसे वो जो डिस्पोजेबल बर्तन होते हैं ना, खाओ फेंको खाओ फेंको, इनके लिए कपड़े बिल्कुल वैसे हो रहे हैं। घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही रास्ते में है हमारा Restaurant, तो हमें तो वहाँ जाना ज़रूरी है ना फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत सारे सब्सक्राइबर तो सिर्फ इसीलिए आते हैं कि वो हमें देख सकें, हम उन्हें सेल्फीज दे सकें, फ़ोटोज़ दे सकें, वीडियो, वीडियो की क्लिपिंग दे सकें, जिससे कि उनका रेगुलर आना बना रहे और हमारा कस्टमर ऐसे ही आता रहे। तो फ्रेंड्स निकलते निकलते हमने जो लोग आए थे उनसे भी मिल लिए और ये देखना एक ही व्लॉग में हम कितनी बार Restaurant जाएंगे। खाली रोटी क्या खा रहे हो, क्या खाली रोटी, अच्छा इसलिए Restaurant में, अच्छा इसलिए जल्दी आ गए थे। भाई तुम फिक्र करती कब हो उसकी, तुमने कभी इस चीज़ की फ़िक्र की है कि ये जाता है तो इसको प्रॉपर लंच दे, प्रॉपर इसको ब्रेकफास्ट करा कर भेजें, फिर आए तो डिनर उसको गर्मा गर्म सर्व करे। नहीं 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 भाई, अगर वो भूखे लगेगी उसको तो क्या करेगा फिर इंसान, या तो अपने Restaurant से खाएगा या बाहर से म-, म-, मंगा के खाएगा, या फिर इस चीज़ के इंतज़ार में रहेगा कि कब उसका घर में चक्कर लगे तब उसको खाने के लिए मिले। फॉइल में लपेट के, मतलब अपने घूमने के चक्कर में उसको प्रॉपर तरीके से ढंग से घर में खाना तो खाने देती है अल्लाह की बंदी, या अपने घूमने फिरने के चक्कर में दस साल की बच्ची हो क्या, नहीं मुझे घूमने जाना है, नहीं मुझे घूमने जाना है, Funny मुझे घूमने जाना है, खाने तो देती उस बेचारे को, घूमने तो तुम्हें ले जा ही रहा है वो अपना काम नुकसान करके। तो फ्रेंड्स अब निकलते हैं, सनी खा रहा है, पॉइंट टू बी नोटेड, अब हम इज्जत नहीं देंगे। सनी खा रहा है अपनी रोटी और हम अपना पियेंगे प्रोटीन शेक। हम इसलिए खा रहे हैं जिससे कि हमें वहाँ पे ज़्यादा भूख ना लगे, और फिर भी हम पूरे ट्रिप पे खाते ही रहेंगे, कभी नमकीन, कभी चाय बन, कभी कुछ कभी कुछ। और फिर भा-, भूख लग गई है भाई को भी, अभी तो खा के आए हैं दाल चावल। दूसरे के खाने पे नजर रखती है, खुद के खाने की कभी गिनती की है? <laughs> कह रहे वहीं पहुंच के खाना, तो क्या रास्ते में खिलाने का इरादा था? मतलब पाँच मिनट पहले खा के आया फिर वो खाना मांग रहा है, तो क्या रास्ते में खिलाती क्या? जहाँ पर भी जाओगी डेफिनेटली वहाँ कुछ ना कुछ तो खिलाओगी। तो कह रही है पहुँच के खाना, ठीक है बेटा वहीं पहुँच के खाना है। टिफिन में मखाने, किशमिश, काजू, बादाम ये सब भर के लेकर आई हैं कांच के जार में कि जब भूख लगेगी इनको भी हम खा लेंगे। तो फ्रेंड्स हमने रिजा रेहान की ज़िंदगी की एक और ख्वाहिश पूरी कर दी, क्योंकि इनको यहाँ पे आना था, क्योंकि पिज़्ज़ा नान की जो विश लिस्ट होती है ना उसमें जो बकेट होती है, अरे भाई Chalu Appi बकेट लिस्ट में विश लिस्ट बोलते हैं, पहले बोलना तो सीख लो, बोल तो दिया आपने।
लेकिन पहले आता है नहीं आपको, लेकिन बस बोल देना चाहिए। और हाँ, ड्यूलिंगो आप यूज़ नहीं करते और लगता है, मुझे लग रहा है उस विश में से हमने आज एक टिक लगा दिया है क्योंकि इन लोगों को यहाँ पे आना था। भाई उन लोगों को कहाँ नहीं जाना होता है बस वो बता दो आप मुझे। यहाँ भी जाना है, ए, चलो अभी हमें तो यहाँ जाना है, चलो अभी हमें वहाँ जाना है, चलो अभी वहाँ जाना है, चलो पे हम वहाँ जाएंगे, चलो पे हमें वहाँ लेके चलो। भाई कौन सी ऐसी जगह जहाँ ये बच्चे ना कहते हो कि वहाँ नहीं चलना हमें, वहाँ नहीं जाना हमें। बस अपने दादा दादी के घर जाने के लिए नहीं कहते हैं, बाकी तो सब जगह जाने के लिए कहते हैं ये बच्चे, फिर चाहे वो कहीं पर भी हो, मुंबई हो, चाहे फिर वो दुबई हो, चाहे फिर वो कहीं पर भी हो। भाई कभी कभी ये भी कह दिया करो कि हमें हमारे दादा दादी के घर लेकर चलो। ओ मुझे तो यकीन नहीं हो रहा, जैसे अंदर आते आते क्या फाइनली आज हो गया। भाई ऐसा क्या है रियली, मतलब हर चीज़ को इनको इनको बस एक नेक्स्ट लेवल लेकर जाना होता है। जब मुंबई में छब्बीस ग्यारह में जो अटैक हुआ था ना, तो ये भी अटैक की चपेट में आ गया था। ये वो वाला कैफ़े है, उन्होंने ये किसी में वैसे देख लिया वेब सीरीज वगैरह में, तो इनका ये विश लिस्ट में चला गया कि ये इसमें यहाँ पे भी हमें जाना है, विजिट करना है। ऐसी तो दुनिया में न जाने कितनी चीज़ें हैं, मुंबई में न जाने कितनी चीज़ें, सबको विश लिस्ट में डाल दो, तुम्हारी चालू अपी Funny भाई सब विश पूरी कर देंगे। लेकिन हाँ, उसमें दादा दादी के घर की ज़रूर विश लिस्ट डालना और हमेशा के लिए फाइनल डेस्टिनेशन अपनी अपनी मम्मी पापा का घर ज़रूर बना देना कि एट दी एंड पढ़ाई करके लौट के तुम अपनी मम्मी पापा के घर जाना, यहीं मत टिक जाना। यहाँ पे क्या खाने आए हैं? मस्का चाय पाव। कितनी हेल्दी चीज़ खाई है ना, फीकी तो चाय पी होगी, बन जो है वो मैदा के हैं, उसमें फिर मस्का लगा हुआ है। वेरी गुड वेरी गुड चालू अपी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी डाइट हो रही है, क्योंकि ज़बान पे कंट्रोल चालू अपी से उम्मीद की जाए ना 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 भाई, not possible. और फिर देखो सरप्राइज, यहाँ पे मिल गया चालू अपी को और Funny को जादुई चिराग, जिस जादुई चिराग से वो सब कुछ जादू से उल्टा पुल्टा कर देंगे, यानी कि सब कुछ पॉसिबल हो जाएगा। लो भाई अब धन्य हो जाओ, क्योंकि अब आपको कंपास कैसे चलता है, उसी से ही नाव चलती थी, वो सब नई इन्फॉर्मेशन मिली है जो आपने ज़िंदगी में शायद कभी नहीं सुनी होगी। अब वो Funny भाई के थ्रू आपको ये इन्फॉर्मेशन भी मिल गई, तो आप तो धन्य हो गए होंगे ना, आपको नई इन्फॉर्मेशन मिली है। कह रही थी ना, कुछ लोग हमारे व्लॉग देखते हैं एंटरटेनमेंट के लिए, कुछ देखते हैं इन्फॉर्मेशन के लिए, तो Funny भाई ने इन्फॉर्मेशन दे दी है। I hope अब आपको समझ में आ गया होगा कि कंपास क्या काम करता है। लो जी लो, फिर अभी खेरजा डालने के लिए, यानी कि वापस से ज़बरदस्ती का सामान कूड़ा इकट्ठा करने के लिए फिर से चप्पलें खरीद रही है। और अभी जो खरीदी थी छः आठ जोड़ी एक दफ़ा खरीदी थी, उसके बाद फिर और जोड़ी खरीद ली थी, और उसके बाद फिर ज़रूरत पड़ गई, जबकि उन चप्पलों को अभी तक पहना भी नहीं होगा पैरों में। ना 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 ना, क्योंकि अच्छी लगी, जेब में पैसा है, चलो खरीद लेते हैं। जो स्ट्रीट वेंडर हैं उनसे देखो थ्री हंड्रेड में माना है, और जब मॉल से ले आती है ना तीन हज़ार रुपये की, वो इसको चल जाता है, लेकिन तीन सौ रुपये इसकी जेब से नहीं निकल रहे हैं किसी गरीब को देने के लिए, किसी मेहनती आदमी को देने के लिए, उसके हक के पैसे।
बहुत दिनों बाद थे स्ट्रीट शॉपिंग से अच्छा लग रहा है, बहुत बार्गेनिंग करके, क्योंकि हमारे अंदर की जो अंतरात्मा है ना वो बड़ी तृप्त हो गई है दूसरों के पैसे मार के या उनसे बार्गेनिंग करा के, क्योंकि अब तक तो हम मॉल से शॉपिंग कर रहे थे, वहाँ तो कोई बार्गेनिंग भी नहीं जानता कि बार्गेनिंग किस चिड़िया का नाम है। और भाई ये जहाँ पर भी गई थी ना, भीड़ इतनी थी बहुत ज़्यादा, लेकिन ये जो सो कॉल्ड अपने आप को कहलाती है ना फरिश्ता सेलिब्रिटी ना, बिल्कुल कितनी वैल्यू थी, इतनी भीड़ में कोई एक बंदा इसको मिला है जो इसको पहचानता और आके फ़ोटो खिंचा रहा था, वरना इतनी भीड़ थी कि कंधे से कंधा मिलाकर लोग चला रहे थे। और ये जो अपने आप को इतना ज़्यादा इतराती है ना, कोई पूछ तक नहीं रहा था इसको कि ये कहाँ घूम रही है। ऐसा लग रहा था जैसे ये विदेश में घूम रही है और कोई इसको जानता नहीं है, और वो भी खाली कहाँ पे, सिर्फ और सिर्फ मुंबई में। चप्पलें खरीदी हैं, अब मोजड़ी भी चाहिए इसको, अब मतलब इसको मोजड़ी भी पहननी है, तो वो भी तो आखिरकार वही जूती चप्पल ही है जो इतनी सारी लेकर आई थी। चालू अभी उनका क्या किया। और एक और नई बात सुन लो भाई, ये है इन बच्चों का समझदार, और ये कह लो भाई ये है इनका ब्रेन, और कितना अच्छा भाई डेवलप किया इन्होंने। पहनने की रिंग, मतलब रिंग किसी और चीज़ की भी होती है क्या, पहनने वाली रिंग चाहिए तो वो तो दुकानदार भैया ना वो भी हंस रहे हैं कि रिंग पहनने की होती है और किस चीज़ की होती है। कहती है यहाँ पर आपके पास रिंग है, हाँ पहनने वाली। ओ my God, ring पहनने वाली होती है या फिर फेंकने वाली होती है। अब फाइनली याद आ गया चालू अप्पी को कि हमें गिव अवे भी करना है, क्योंकि व्यूज़ डाउन जा रहे हैं, लोग बहुत ज़्यादा लताड़े लगा रहे हैं, तो चलो लोगों का माइंड डाइवर्ट करते हैं। Restaurant Restaurant का तो हमने टॉपिक बहुत उछाल लिया और बहुत व्यूज़ उससे गेन कर लिए, अब वो भी हमारा जो है काम नहीं आ रहा है, तो चलो भाई अब कुछ और करते हैं, लालच देते हैं अब हम उनका। अब हाँ यूट्यूब पे ना देकर अब इंस्टाग्राम पे देंगे। इससे पहले भी इंस्टाग्राम पर ही दिया था और अपने भाई भाभी को भी वही सिखाया था कि इंस्टाग्राम से शुरू करो, और पता नहीं भाई डेढ़ डेढ़ सौ रुपये के पर्स ले लिए, कितने के पर्स ले लिए, बल्कि इनको तो लेने की भी ज़रूरत नहीं थी। इससे पहले एक पॉडकास्ट में, दो पॉडकास्ट में मैंने बताया था कि इतने सारे बैग ट्रेडमिल पर टंगे हुए थे, उनमें से गिव अवे कर दो ना जो तुम्हारे लिए यूजलेस है, जो तुमने ज़बरदस्ती के लेके टांगे हुए हैं, क्यों नया खरीद कर कर रही हो। पर नहीं, पैसा है, कोई बात नहीं, लालच देंगे जिससे कि लोग लालच में ज़्यादा से ज़्यादा इंगेजिंग मिले, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, और जिससे कि हमारी जो उसको इंस्टाग्राम को भी यूट्यूब को भी दोनों को वापस से व्यूज़ मिल जाएं और फॉलोवर्स मिल जाएं। वाह चालू अभी बहुत अच्छा दिमाग लगा रही हो। अभी जो दो तीन टी शर्ट लेकर आई थी और दिखा रही थी, उनसे पेट नहीं भरा था कि अब सड़क से भी उठा के जो है टी शर्ट चाहिए, मॉल से भी चाहिए, स्ट्रीट से भी चाहिए। और जानबूझ के वो छोटी सी क्लिपिंग जो है वो भी दिखा दी है वहाँ पर, क्योंकि गणेश जी की जो वो प्रतिमा थी वो जहाँ से वो जा रही होगी रास्ते से, वो भी शूट कर कर दिखा दिया। ये सब हरकतें जानबूझकर करती है, अब समझने वाले समझ गए होंगे। तो फ्रेंड्स, Funny भाई की ड्यूटी पूरी हो गई है, सबको घुमा फिरा दिया, सबको मज़ा भी आ गया, पूरा दिन संडे एंजॉय कर लिया। अब घर चलते हैं। लो भाई अब नई बात सुन लो, हमारी कार से इतनी आवाज़ आती है जैसे टेम्पो, पुरानी भी तो हो गई है। तो अब अगला नया टारगेट क्या है, गाड़ी का, क्योंकि एक व्लॉगर जो है ये दो तीन चीज़ें रिपीटिशन में करता है, जो है घर रेनोवेशन कराना, या फिर कोई नया काम करना, या फिर गाड़ी खरीदना, मकान में फिर काम कराना, नया घर बनाना, होम टूर देना, ये सारे काम, या फिर विदेश की यात्रा करना। अभी देखो बाहर जाने का सपना तो पूरा हो नहीं सकता अभी, क्योंकि अभी अभी नया नया काम चलना आया है।
और घर का भी तो चल ही रहा है जैसे भी चल रहा है। तो चलो भाई अब नई गाड़ी का भी हिस्सा लगा देते, अब तो डबल डबल कमाई है, हम जो Restaurant से भी कमा रहे हैं और हम YouTube से भी कमा रहे हैं। खुद को पसंद है तो खुद खा रही है, कच्चा कह रही ज़बरदस्ती अम्मी को भी खिला दिया और उस पर अजीब साउंड इफेक्ट लगा दिया। और फिर कहती है पिज़्ज़ा तुम भी खा लो, मैं नहीं खाती ये सारी चीज़ें। अरे भाई तुम्हें पसंद है तो ज़रूरी है क्या हर किसी को पसंद होगा, तुम खाओ ना। और फाइनली पूरी फैमिली घूमने फिरने आ गई है। और मैं अभी बस ये बोलने ही वाली थी कि इतने ही मुझे सुनने को मिला, अब फाइनली आओ को लेके आएंगे नेक्स्ट टाइम। तो भाई उनको ले आया करो ना, जहाँ जहाँ गाड़ी में आप जो गाड़ी में आगे बिठा लो, जहाँ जहाँ रोकना हो वहाँ पे रोको। इतना थोड़े बहुत मूवमेंट जब वो घर में घूम सकते हैं, थोड़े बहुत मूवमेंट तो वो यहाँ पर भी घूम सकते हैं। जैसे तुम यहाँ बैठे थे वहाँ बैठे थे, तो ले जाया करो उनसे, उनको घर से बाहर निकालो, एक कमरे में कैद मत रखो उनको। लेकिन इन लोगों को ना अपनी अपनी ज़िंदगी में इतने मगन हैं, इतने मस्त हैं कि बस उनको ना एक केयर टेकर भरोसे छोड़ रखा है और एक टीवी लगा के दे दिया है, बस देखते रहो टीवी और वो सारे तुम्हारे सारे काम करेंगे। और सब चीज़ों से बेटी ने, मम्मी ने, मतलब उनकी वाइफ ने, सब ने पल्ला झाड़ रखा है। तो फ्रेंड्स मैं आ गया हूँ अब यहाँ पे घूम फिर के, और देखो सब लोग वेटिंग कर रहे हैं क्योंकि आज पब्लिक ज़्यादा है, तो इसलिए मैंने सबको रिकॉर्ड करके दिखा लिया। और देखो फ्रेंड्स जब पब्लिक ज़्यादा नहीं होती ना, मैं भी रिकॉर्ड करके नहीं दिखाता और ना ही मैं व्लॉगिंग करता हूँ Restaurant में। मैंने आज इसलिए करी है क्योंकि आज बहुत ज़्यादा पब्लिक है, तो दिखाना भी तो ज़रूरी है ना फ्रेंड्स। देखो हमारे Restaurant में कितनी पब्लिक आ रही है। अब बेचारी एक्सक्यूज़ दे रही है कि मैं जो है ये पी सकती हूँ कि नहीं पी सकती हूँ, क्योंकि जब मुझे उम्मीद है कि प्रेगनेंसी के लिए मैं कंसीव करना चाहती हूँ तो इसलिए पीना ठीक है कि नहीं है। मैं पहले पीती थी एप्पल साइडर विनेगर, तो मेरा पीना सही है कि नहीं है। फ्रेंड्स चलो उन सब चीज़ों के बाद बारे में बाद में सोचेंगे, चलो हम पी लेते। यू कितना गंदा है ये, तो पहले की तरह से। क्यों भाई तुम पीना बंद कर दोगी तो क्या एप्पल साइडर विनेगर का टेस्ट चेंज हो जाएगा क्या? नौटंकी बाज। तो फ्रेंड्स बाद में मुझे मत कहना, देखो मैं कितनी डेडिकेट हूँ, कितनी डेडिकेट, साथ में वेट लॉस कर रही हूँ देखा। और देखो आज संडे है, जिम की छुट्टी है, लेकिन मैं जुम्बा करूँगी, एरोबिक करूँगी, डांस करूँगी, पसीना बहाऊंगी। तो फ्रेंड्स मैं जो बस डांस कर ही रही थी, थोड़ी देर किया था तो फिर Funny आ गए थे और फिर वो लेकर आ गए थे हमारे शेफ़ को लेकर, क्योंकि उनको मुझसे कुछ मीटिंग करनी थी। तो फ्रेंड्स जैसे मैं जुम्बा कर रही थी ना, उसी कंडीशन में मैं इतनी पक्की सच्ची हिजाबी हूँ कि मैं ऐसे ही उनके सामने चली गई, क्योंकि मैं Restaurant नहीं जा सकती थी, मैं तो ऑनर हूँ, तो मैं क्यों वहाँ पे Restaurant में जाऊँगी अपने सारा काम धाम छोड़ के। मेरी तो इतनी स्पेशल मीटिंग थी ना, जितनी जिन मीटिंगों को मैं कैंसिल नहीं कर सकती, इसलिए मैंने उनको यहीं बुला लिया। और ये जताने के लिए कि देखो मैं मालकिन हूँ, मुझसे मिलने के लिए तुम्हें यहीं आना पड़ेगा, और मैंने यहाँ पे मीटिंग अटेंड कर ली। फ्रेंड्स आज जिम में इतनी मेहनत कराई है कि इनके शोल्डर ना बिल्कुल नहीं उठा रहे, तो भाई रहम खाना उन पर, क्यों उन पर रहम नहीं खा रही है अपने चक्कर में, क्यों उसकी ज़िंदगी को तबाह करने पे लगी पड़ी है। वो पूरा दिन Restaurant में मेहनत करता है, फिर ढाई तीन बजे तक तेरे साथ जागता है, फिर पूरी नींद नहीं हो रही, फिर अगले दिन काम पे निकल जाता है। उससे कस कस के पूरी मेहनत करवा रही है, उसको बॉडी अभी बनानी है जब उसको काम धाम ये सब कुछ करना है, पहले काम को ढंग से सेटअप तो कर लो। लेकिन नहीं, हर चीज़ चालू के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। अच्छा ये पराठे बनवाए हैं, हाँ आज हमने आलू के पराठे बनवाए हैं। तो इसने ये नहीं बताया कि इसने खाना बनाने के लिए किसी को रख लिया है, क्योंकि मैंने ये नोटिस किया था जब ये सवेरे जा रही थी तो कह रही थी कि अम्मी क्या काट रही हो, तो उन्होंने कहा था कि लौकी काट रहे हैं। तो उन्होंने कहा ठीक है गोभी ऊपर बन जा रही है, ऊपर बनाने को बोल दिया है। तो मतलब ये ऊपर खाना बनाने के लिए इसने किसी को हायर कर लिया, उसी ने वो पराठे वगैरह बनाए हैं। लेकिन चालू चतुर इतनी है कि वो टिकेगी या नहीं टिकेगी, लोग कहते हैं ना इनके यहाँ पे ज़्यादा लोग टिकते नहीं हैं, इसलिए किसी भी बात को मेंशन नहीं किया। लेकिन खाना बनाने के लिए, क्योंकि ये तो अब घर से बाहर घूमती फिर रही है, इसका जो भूत था ना वो उतर गया है किचन का, और अब ये जो है किसी को रख लिया और वही खाना पीना बना रहे हैं। ज़बरदस्ती उसको घीस घसीट के ले गई है भाई जिम। कहती है कि पहले सुबह का दिखाया कट्टू, पूरा दिन कुछ शूट नहीं करे सीन में, फिर शाम को दिखा दिया जिम में, आज आप कुछ मत करो, काउच पे ऐसे लेट जाओ। तो भी लाई क्यों थी भाई, उसको कम से कम अपने काम पे Restaurant पे रहने दिया होता, क्योंकि इसका वहाँ पे रहना, प्रेजेंस रहना भी बहुत बड़ी बात होती है। नहीं उसको उठा के लेकर रहती है। अभी तक भी तुम्हें यहाँ पे कंफर्टेबल फील नहीं हुआ इतने दिन से आते आते, कह रही थी ना कुछ दिन हम ले जाएंगे Funny को, फिर हम कंफर्टेबल हो जाएंगे, फिर वो अपना काम देख लेंगे। भाई तो उसको कभी भी कंफर्टेबल ना उसको होने देगी ना खुद कंफर्टेबल होएगी। और ये पॉडकास्ट बहुत ज़्यादा बड़ा हो रहा है, इसको मैं अब यही एंड करूँगी। बहुत सारे पॉइंट्स बाकी हैं, वो हम नेक्स्ट पॉडकास्ट में कवर करेंगे। आपकी क्या ओपिनियन है उसमें मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है जानने के लिए, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।